आप मेंसे ही बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करके बोलते हैं भाई मेरे फोन में कुछ भी नहीं है फिर भी मेरा फोन फूल बता रहा है तो इसकी बहुत सारे सॉलूशन्स हैं और आप किस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं आज की वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, मस्कास तो मेरा नाम है रविशिंग कर पार्ठक और आप देखरें मैं प्राइमरी शेलूश है तो इस problem को आप तीन तरह से solve कर सकते हैं, थोड़ा सा easy भी हो सकता है, थोड़ा सा hard भी हो सकता है और थोड़ा सा ज्यादा hard हो सकता है तो सबसे पहले बात करते हैं easy solution पर अब बहुत सारे लोगों ने मुझे comment किया था तो मैं आपको बता दू कि अगर आप अपने phone में सभी file को ढूंड-ढूंड करके delete कर रहे हैं आपकी video कहां पर है, आपके photo कहां पर है सबको delete करते जा रहे हैं फिर भी आपका phone फूल बता रहा है तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं हो सकता है आपके phone में कुछ hidden file हो जो कि dot करके, पहले dot होता है इसके बाद उसका नाम होता है file का वो hidden file होती है सायद आपके phone में sort ना कर रही हो तो उसके लिए आप file manager में जा करके एक एक folder को देख करके उसकी size को देख करके उस file को आप delete कर सकते हैं इसके बाद आपके phone में space आ जाएगा और अगर आपको लगता है कि इतना सारा काम कौन करेगा इतना ढोन ढोन करके file को कौन delete करेगा तो इसके लिए आपके पास सिर्फ एक यूप आए बचेगा आप अपने phone को reset कर दे reset करेंगे तो आपके phone में जितना भी data रहेगा सारा का सारा data delete हो जाएगा और आपका phone बिल्कूल खाली हो जाएगा लेकिन reset करने से पहले आपके phone में जितने भी important data हैं उनका आप backup बना लिजे जैसे WhatsApp हो गया, फोटो हो गया जितनी भी data हैं उनका आप backup बना करके रख लिजे ताकि आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान ना हो खास करके आप अपने सभी contact number का backup जरूर बना लिजेगा आप phone को reset करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपके phone में कुछ भी so नहीं कर रहा है फिर भी आपका phone full बता रहा है तो यह जरूरी नहीं है कि आपके phone में video रहेगा, photo रहेगा या कोई data रहेगा तभी आपका phone full बताएगा हो सकता है आपने बहोत heavy-heavy application का यूच कियाओ आपके phone में जो application है हो सकता है उनकी size बहुत बढ़ी हो गई हो तो उसको आप clear कर सकते हैं वहा पर आप खिसी भी application की size को कम कर सकते हैं छोटा कर सकते हैं यानि की application data को आप clear कर सकते हैं तो वहां से भी आप देख सकते हैं, लेकिन अगर आपके phone में ज्यादा application भी नहीं है, यानि कि जो application आपको company की तरफ से दिये गए हैं, वही application है, या आप phone को format भी कर देते हैं, यानि कि reset भी कर देते हैं, इसके बाद भी आपका problem solve नहीं होता है, तो सिर्फ आपके पास एक ही reset कर सकते हैं, hard reset आपको पता है कैसे करना है, आपको simply सबसे पहले phone को switch off कर देना है, switch off करने के बाद चाहें आपका कोई भी phone हो, switch off करना है, switch off करने के बाद आपको volume बटन और power बटन और साथ में home बटन को एक साथ दबा करके on करना है अपने phone को, कुछ देर तक दबाए रहे तो आपका phone on होगा और on होगा तो वहाँ पर आपको बहुत सारे options मिलेंगे उनमें जा करके आप अपने phone को किस तरह से hard reset कर सकते हैं उसको थोड़ा सा देख लिजेगा आप Google search कर सकते हैं वहाँ पर आपको पूरी information मिल जाएगी कि आप अपने खुद के phone को किस तरह से hard reset करें तो यह थी एक छोटी सी information जो आपको पसंद आई होगी तो आप इस वीडियो को like कर दीजेगा वीडियो आपको कैसी लगी मुझे नीचे comment करके जरूर देगा और अगर अभी तक आपने हमारे चानल को subscribe नहीं किया तो भाई इस वीडियो के नीचे लाल कलर में लिखा होगा सब्सक्राइब उस पर क्लिक करके आप हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लिजे और उसके बाजू में आपको एक छोटा सा notification बेल का आइकन मिलेगा उस पर भी क्लिक करके आप उसको on कर लिजेगा तो बस आज की वीडियो में इतना ही थैंक्स पर वाचिंग बाबाई टिक क यज बदेगा शना है अनल टिक करके लिजेगा बसे दो कि लिएगा की बाबाई बदाना है आपको घर नहीं यह यह होता कर सक्राइब कि दो आपको लिएका